दोस्तों, आज हम gorboduc play के बारे में पढ़ेंगे। ये प्ले जो है ये फर्स्ट इंग्लिश ट्रेजेडी प्ले समझा जाता है। ये प्ले दोस्तों थॉमस नॉर्टन और थॉमस सैकविल ने लिखा है। ये पहली दफ़ा 1561 में परफॉर्म किया गया और 1565 में यानी कि 1565 में इसे पहली बार पब्लिश किया गया। ये जो प्ले है इसका नाम gorboduc जो है इसके मेन कैरेक्टर किंग gorboduc से की वजह से रखा गया है और जब ये पहली दफ़ा परफॉर्म किया गया और पब्लिश किया गया तो इसका नाम the tragedy of Ferrex and Porrex था। क्योंकि ये ड्रामा जो है फेरेक्स एंड पोरेक्स जो कि gorboduc के बच्चे हैं, दो बेटे हैं, इनकी ट्रेजिडी है। स्टोरी भी इन्हीं दो कैरेक्टर्स के गिर्द घूमती है। होता क्या है कि बादशाह जो कि इंग्लैंड का बादशाह है gorboduc, इंग्लैंड का बादशाह है, ये बूढ़ा हो चुका है और ये चाहता है कि इसकी ज़िंदगी में ही जो इसके बच्चे हैं, इसका सबसे बड़ा बेटा फेरेक्स, इसका छोटा बेटा पोरेक्स, इन दोनों में इसका राज्य जो है, इसकी सल्तनत जो है वो इनमें बट जाए। तो ये क्या करता है कि आधी सल्तनत जो है वो फेरेक्स के नाम कर देता है जो इसका बड़ा बेटा है, और आधी सल्तनत ये अपने छोटे बेटे के नाम कर देता है। तो ये करने से पहले इसके जो दरबारी हैं बादशाह gorboduc के, वो इसे मशवरा देते हैं कि जनाब आप ऐसा कर रहे हैं, ये सही नहीं है। एक तो आप अपनी ज़िंदगी में ही अपने हाथ से जो सल्तनत है, जो पावर है, वो आप अपने बच्चों को मुंतकिल कर रहे हैं। ये जब इनके हाथ में पावर आ गई तो ये आपकी बात नहीं सुनेंगे, ये आपको कुछ नहीं समझेंगे। दूसरी बात उन्होंने इसके gorboduc के कौंसल्स ने इसे बताई कि जनाब असूल ये है कि जो बादशाह का पहला बच्चा होता है, लड़का, पहला लड़का होता है, सारी सल्तनत उसको दी जाती है। अगर आप दो बेटों में सल्तनत को बांटोगे तो एक बेटा सारी सल्तनत के हसूल के लिए दूसरे बेटे से लड़ाई की कोशिश करेगा। बादशाह इनकी बातों को मलहूज़ खातिर नहीं रखता और वो फ़ैसला कर देता है कि मैं जनाब अपनी सल्तनत अपने बच्चों में बांटना चाहता हूँ। वो ऐसा कर देता है, सल्तनत को बांट देता है। अब होता क्या है, बादशाह जो है वो अपने दो बहुत वफ़ादार साथी जो है उन्हें अपने बेटों के साथ रखता है।
एक जो है, एक वफ़ादार साथी जो है वो जो अपने बेटे के साथ रखता है, जो बड़ा बेटा है फेरेक्स, उसके साथ डोर्डन नामी काउंसलर को रखता है जो कि उसे मशवरे दिया करेगा। और जो छोटा बच्चा है, छोटा बेटा है, उसके साथ वो फिलेंडर नामी, पोरक्स के साथ फिलेंडर नामी काउंसलर को रखता है कि ये मेरे वफ़ादार साथी हैं, ये मुझे सारी रिपोर्ट देंगे। डोर्डन जो है वो फेरेक्स की रिपोर्ट देगा और फिलेंडर जो है ये पोरेक्स की खबर देगा और उन्हें मेरी तरफ से और अपनी तरफ से अपनी ज़हानत के मुताबिक, तजर्बे के मुताबिक मशवरे देगा। सल्तनत और पावर को हाथ में लेने के बाद ना तो फेरेक्स डोर्डन की कोई बात सुनता है, कोई मशवरा लेता है, ना ही फिलेंडर जो है वो आ, उसकी बात को पोरेक्स किसी किस्म की कोई भी अहमियत देता है। बल्कि एक हरमन नामी एक दरबारी है, एक खुशामदी है जो कि फेरेक्स को फेरेक्स को अजीबो गरीब तरीके से वो अपनी मीठी मीठी बातों से वरगलाता है और दूसरी तरफ टेंडर है जो को पोरेक्स को अपनी बातों में जो है वो, वो मगन करके और खुशामद करके अपनी बातें मनवाता है और उसे डी लाइन करता है, पटड़ी से उतारता है, सीधे रास्ते से उतारते हैं। तो ये खुशामदी जो हैं वो पोरेक्स और फोरेक्स दोनों बहुत, इन्हें खुशामदी ये बहुत अच्छे लगते हैं और बाकी जो इनकी बाप ने जो काउंसलर दिए हैं वो इन्हें बहुत बुरे लगते हैं। अब क्या है कि इनके खुशामदी इनकी ट्रेजिडी का बायस बनते हैं। जो बड़ा बेटा है जिसका नाम है फेरेक्स, उसको उसके खुशामदी और तमाम दूसरे दरबारी जो कि उसकी खुशामद करते हैं, कहते हैं कि भाई तुम तो बड़े बेटे थे, तुम्हारा ज़्यादा हक था और सारी सल्तनत जो है ये तुम्हारा हक था, हक थी, तुम्हारा राइट था। जहाँ भी देखो असूल यही है, कानून यही है कि बड़े बेटे को जो है वो मुकम्मल सल्तनत मिलती है, तो ये तो तुम्हारा हक था, तुम्हारे बाप ने तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी की है। तो दूसरी तरफ जो पोरेक्स के खुशामदिए थे उन्होंने पोरेक्स को कहा कि जनाब तुम्हारा भाई जो है तुम तुमसे लड़ने के लिए आ रहा है, वो तुमसे जंग करेगा, वो चाहता है कि सारी की सारी सल्तनत जो है, सारा का सारे का सारा जो जो कुछ भी है वो उसके हाथ में, फेरेक्स के हाथ में आए। तो पोरेक्स क्या है, पोरेक्स एक लड़ाई का जो है वो लायहा अमल पेश करता है। वो मंसूबा बनाता है कि उसके भाई फेरेक्स के अटैक करने से पहले ही वो उस पर अटैक कर देगा। तो लड़ाई होती है और फेरेक्स के फेरेक्स जो है वो पोरेक्स के हाथ से, यानी कि छोटा भाई जो है बड़े भाई का कत्ल कर देता है। पोरेक्स फेरेक्स को कत्ल कर देता है। फेरेक्स जो था अपनी माँ क्वीन विडेना का बहुत ही लाडला बेटा था और वो भी चाहती थी कि मेरे बे, बड़े बेटे को सारी सल्तनत मिलनी चाहिए, इस तरह ये फसाद बर्पा नहीं होना चाहिए। तो वही हुआ। इसका बेटा जब मर जाता है तो माँ बहुत ज़्यादा जेलस है, क्योंकि वो बड़े बेटे से प्यार भी ज़्यादा करती थी और उसकी राय भी यही थी, सोच भी यही थी, चाहती भी यही थी उसके बे, बड़े बेटे को सारा कुछ मिले और छोटे बे, बेटे पोरेक्स से इतना ज़्यादा प्यार नहीं करती थी। अब इसने जेलसी में, अब इसने हेट में अपने छोटे बेटे पोरेक्स को कत्ल कर दिया। इस सारे मामले की जो इतला जो है, बात जो है, ये जैसे जंगल को आग लगती है और फैलती जाती है, इस तरह पूरी की पूरी सल्तनत में जो है जनाब फैल गई। और लोग बादशाह gorboduc और क्वीन विडेना इन दोनों के इंतहाई ज़्यादा ख़िलाफ़ हो गए और इन्होंने इन दोनों को कत्ल कर दिया। अवाम ने अवाम ने मार दिया, बादशाह को भी मार दिया, क्वीन को भी मार दिया और वहाँ पर जनाब सिविल वार जो है वो शुरू हो जाती है। सल्तनत जो है वो पारा पारा हो जाती है, ज़मीनों का हाल बुरा हो जाता है, सिविल वार का आगाज़ हो चुका है, हर तरफ क्योस है और अब कुछ नहीं पता कि अब सल्तनत किसे जाएगी, क्यों जाएगी, क्योंकि बादशाह की नस्ल जो है अपने दो बच्चों तक महदूद थी, वो शाही ख़ानदान ख़त्म हो रहा था। तो उसने कहा कि शाही ख़ानदान का यहाँ पर एंड है, तो मैं अपनी ज़िंदगी में ये सारी सल्तनत अपने बेटों में बांट दूँ। लेकिन उसने जो है वो अकल से काम लिया या अकल से काम नहीं लिया, इस ये आप पर डिपेंड करता है कि आप सोच कर कमेंट करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।